ये बात अलग है कि तुम न बदले मगर ज़माना बदल रहा है। गुलाब पत्थर पे खिल रहे और चिराग आंधी पे जल रहा है। ये जुनून है मेरा, ये जुनून है मेरा और यही ख्वाब है मेरे। चिराग वहाँ पर जला दूँ मैं जहाँ अंधेरा ही अंधेरा है। जय हिंद दोस्तों, C N W Veraval depot में आपका स्वागत है। मैं Anil Thakar, technician in mechanical department Veraval. आइए आज बात करते हैं LHB coach में लगे FIAT Bogie के बारे में। F I A T Fiat, Fabbrica Italiana de Automobile Torino. जी हाँ दोस्तों, यह इस Bogie के निर्माता कंपनी का नाम है और इसका फ्रेम यूरोफुमा डिज़ाइन पर आधारित है। इस Bogie को दो लॉन्जिट्यूडनल कंपोनेंट से बनाया गया है जो कि स्टील सीट से बने हुए हैं। ये दोनों कंपोनेंट को दो क्रॉस बीम के द्वारा कनेक्ट किया गया है और इसे सॉलिड वेल्डेड कंस्ट्रक्शन के द्वारा बनाया गया है। साथ ही साथ यह ब्रेक यूनिट को भी सपोर्ट करता है। इसका bogie frame structure Y shape में दिया गया है और सेक्शन एच सेक्शन होता है। दोस्तों, ये एक ट्विन एक्सल Bogie है जिसमें दो स्टेज सस्पेंशन व्यवस्था दी गई है। FIAT Bogie में चार स्थान पर nested steel helical coil spring primary suspension के लिए, दो स्थान पर nested steel helical coil spring secondary suspension के लिए लगाया गया है। इसके साथ साथ हाइड्रोलिक शॉक ऑब्जर्वर भी यूआईसी के द्वारा निर्धारित किया गया है, जो कि एक Bogie Bogie के लिए चार प्राइमरी वर्टिकल डंपर, दो सेकेंडरी वर्टिकल डंपर, दो यो डंपर और एक लेटरल डंपर दिया गया है। दोस्तों, इसी सस्पेंशन सिस्टम की व्यवस्था की वजह से आईसीएफ coach की तुलना में LHB coach के राइडिंग इंडेक्स में काफ़ी सुधार हुआ है और जो 2.5 से 2.75 है।
FIAT Bogie की लंबाई 3534 mm है, इसकी चौड़ाई 3030 mm है और उसका वजन 6.3 टन है, यानी 6300 केजी। इसके साथ ही साथ इस Bogie में 130 mm बोर के कार्ट्रिज टेपर रोलर बियरिंग का उपयोग किया गया है, जो कि एक प्री असेंबल्ड यूनिट है और इसका अनुरक्षण 1.2 मिलियन किलोमीटर के बाद किया जाता है। दोस्तों, FIAT Bogie में axle mounted disc brake system का भी उपयोग किया गया है, जिससे एक तो ब्रेकिंग क्षमता में बढ़ोतरी हुई और ब्रेकिंग के कारण व्हील के ट्रेड पर घिसाव की संभावना पूर्णतः समाप्त हो गई। आइए अब एक नज़र करते हैं FIAT Bogie के सभी कंपोनेंट्स पर। दोस्तों, LHB coach के नए व्हील का डायामीटर 915 mm है और कंडमिंग सीमा 855 mm है, जो कि पहले 845 mm था। इसका व्हील गेज 1600 प्लस माइनस 1 mm है। इसका व्हील बेस यानी दोनों एक्सल के बीच की दूरी 2560 mm है। आइए आगे बढ़ते हैं। प्राइमरी वर्टिकल डंपर, जिसकी free height 434 plus minus zero three mm है और compressed height 294 plus minus zero three mm है। Axle box cover, primary spring, nested steel helical coil spring, जिसकी फ्री हाइट सभी coach की अलग अलग है, जैसे कि फर्स्ट एंड सेकंड एसी के लिए free height outer and inner के लिए 3 टू 4.5 mm है और इसका वायर डाया आउटर के लिए 38 mm और इनर के लिए 26 mm है। इसी प्रकार एसी थ्री टायर के लिए फ्री हाइट आउटर की 3 टू 4.5 mm और इनर के लिए 337 mm है। एसी थ्री टायर का वायर डाया 38 mm आउटर के लिए और इनर के लिए 27 mm है। इसी प्रकार सी एन और जी एस के लिए फ्री हाइट प्राइमरी स्प्रिंग की आउटर और इनर के लिए 313 mm दोनों के लिए सेम है और उसका वायर डाया आउटर के लिए 40 mm और इनर के लिए 27 mm है। साथ में पावर कार के लिए फ्री हाइट आउटर और इनर के लिए 337 mm है और पावर कार में जो प्राइमरी स्प्रिंग लगी है उसका वायर डाया आउटर के लिए 40 mm और इनर के लिए 27 mm है।
यह है कंट्रोल आर्म। यह एक आर्टिकुलेटेड अरेंजमेंट है जो कि एक्सल को Bogie फ्रेम के साथ कनेक्ट करता है। Bogie Y frame, yo dumper, yo dumper जिसकी फ्री हाइट 1083 प्लस माइनस 03 mm है और कंप्रेस्ड हाइट 703 प्लस माइनस 03 mm है। सेकेंडरी वर्टिकल डंपर जिसकी free height 635 plus minus 03 mm है और कंप्रेस्ड हाइट 395 प्लस माइनस 03 mm है। Secondary spring S C first, second S C and S C three tier के लिए तीनों के लिए सेम है। आउटर स्प्रिंग का free height 707 mm and inner spring का फ्री हाइट 663 mm है। इसका वायर डाया आउटर के लिए 50 mm और इनर के लिए 34 mm है। इसी प्रकार सी एन और जी एस में फ्री हाइट आउटर स्प्रिंग के लिए 637 mm और इनर स्प्रिंग के लिए 593 mm है। सी एन और जी एस का वायर डाया आउटर 55 mm और इनर 36 mm है। साथ में पावर कार में भी आउटर स्प्रिंग 708 mm और इनर स्प्रिंग 664 mm है। पावर कार का वायर डाया आउटर 57 mm और इनर 38 mm है। दोस्तों ब्रेक डिस्क ये ग्रे कास्ट आयरन का बना हुआ है और इसका डायमीटर 640 mm है और इसकी विड्थ 110 mm है। बैक डिस्क का wearness 7 mm one side and 14 mm both side है। इसमें फिन्स लगाया गया है जो कि ब्रेक डिस्क को ठंडा करने में मदद करता है। LHB coach के एक्सल की क्षमता 16.25 टन है। एक्सल की ओवरऑल लंबाई 2440 mm है और एक्सल डायमीटर 170 mm है। एक्सल पर लगे दोनों ब्रेक डिस्क के बीच की दूरी 1030 mm है और इनर फेस से ब्रेक डिस्क की दूरी 175 mm है। ब्रेक कैलिपर यूनिट यह तीन कंपनी के अलग अलग आते हैं, नॉरबीम्स, एस्कॉर्ट और फेवली। ब्रेक सिलेंडर जिसकी साइज 10 इंच है, मैक्सिमम पिस्टन स्ट्रोक 21 mm है और स्लैक कैपेसिटी 160 mm है। क्रॉस बीम जो कि ब्रेक सिस्टम को सपोर्ट करता है।
Traction rod, traction lever, traction centre, support frame, longitudinal bump stop जिसका clearance 8 M M plus five minus two M M है। लेटरल बम्प स्टॉप जिसका clearance two five M M plus five minus two M M है। वर्टिकल रोलिंग लेटरल डंपर जो कि मैं बाहर से आपको नहीं बताया, दिखा पाया था, जिसकी free height five four five M M plus minus zero three M M है और कंप्रेस्ड लंबाई फोर जीरो जीरो एम एम है। सेकेंडरी बम्प स्टॉपर जिसका clearance ninety five M M plus zero minus five M M है। Anti roll bar fork, anti roll bar. दोस्तों anti roll bar LHB coach में Bogie फ्रेम और coach बॉडी के बीच में रोलिंग मोशन को नियंत्रित करने के लिए लगाया गया है। साथ ही साथ coach को टिल्ट होने से भी रोकता है और coach के राइडिंग को स्मूथ बनाता है। दोस्तों दिशा दिखाने वाले यदि सही हो तो दीपक भी सूर्य का काम करता है। तो ये थे FIAT Bogie के मैक्सिमम कंपोनेंट्स। दोस्तों C N W Veraval coaching depot में मेरे C W Shri Akshay Desai sir के नेतृत्व और मार्गदर्शन के अनुसार LHB coach के साथ साथ बहुत सारे इवेंट्स के वीडियो हमने बनाए हुए हैं, जिसे आप यूट्यूब में C N W Veraval channel पर देख सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। धन्यवाद।